हम कई बार रोज़ ही सुबह उठ करके कई बार मंदिर में जाएंगे, देवताओं को देखेंगे, उनको कहेंगे आप बहुत ऊंचे हैं, आप सर्वगुण संपन्न हैं, आप ऐसे हैं ऐसे हैं, और अपने लिए क्या कहेंगे, हम कौन हैं? क्या गीत गाते हैं, हम कौन हैं? हम नीच हैं, हम पापी हैं, हम कपटी हैं। अगर हम ऐसे गाते रहेंगे तो नहीं भी होंगे, नहीं भी होंगे तो भी हो जाएंगे। I am के आगे जो हम लगाते हैं ना, बहुत सोच करके लगाना होता है। आइडेंटिटी क्राइसिस क्यों होता है? मुझे याद नहीं है कि मैं कौन हूँ, और जो चीज़ें हम प्राप्त करते हैं, हमें हर प्राप्त की हुई चीज़ पे लगता है ये मैं हूँ, ये शरीर मैं हूँ, ये पोजीशन मैं हूँ, ये डिग्री मैं हूँ। और जब मुझे लगता है कि ये मैं हूँ, ये मेरी आइडेंटिटी है, ये मेरी पहचान है, इससे मेरा मान और सम्मान है, तो मुझे उस चीज़ को, उस चीज़ को क्या होगा, इसको खोने का डर होगा। ये हमारी जीवन की यात्रा है। अब आपको पता चला हम इतने डर में क्यों रहते हैं। ओम शांति। Good morning. मैं कौन हूँ? कैसी आत्मा? कमजोर? जो सोचेंगे वो क्या बन जाएंगे? परमात्मा बहुत सुंदर एक विधि हमें बताता है। पहले होती है स्मृति। स्मृति, जैसी स्मृति होगी वैसी हमारी दृष्टि होगी, जैसी हमारी दृष्टि होगी वैसी हमारी वृत्ति होगी, जैसी हमारी वृत्ति होगी वैसी हमारी, वैसी हमारी स्थिति होगी, और जैसी हमारी स्थिति होगी वैसी हमारी कृति होगी। तो हमारा सारा अटेंशन कृति, कृति माना कर्म, स्मृति माना अवेयरनेस। अवेयरनेस में क्या है? किसी को अवेयरनेस में है मैं नहीं कर सकता, मेरे से नहीं हो सकता, मैं तो कर ही नहीं सकता, होता ना, ये सोच होती है। बच्चे के भी हो सकती है, बड़े के भी हो सकती है, मैं नहीं कर सकता, मेरे से तो नहीं हो सकता, सब कर सकते हैं पर मेरे से नहीं। तो ये स्मृति कैसी है? शक्तिशाली है कि कमजोर है? कमजोर। तो उसकी स्मृति के अंदर ही कमजोरी आ जाएंगी। स्मृति माना उसकी सोच के अंदर ही कमजोरी है, सोच में ही बल नहीं है, सोच ही पावरफुल नहीं है। संकल्प से सृष्टि बननी है ना, लेकिन वो स्मृति, वो अवेयरनेस जिसको हम कहेंगे स्वमान, एफर्मेशन, वही कमजोर है। हम कई बार रोज ही सुबह उठ करके कई बार मंदिर में जाएंगे, देवताओं को देखेंगे, उनको कहेंगे आप बहुत ऊंचे हैं, आप सर्वगुण संपन्न हैं, आप ऐसे हैं ऐसे हैं, और अपने लिए क्या कहेंगे, हम कौन हैं?
क्या गीत गाते हैं? हम कौन हैं? हम नीच हैं, हम पापी हैं, हम कपटी हैं। अगर हम ऐसे गाते रहेंगे तो नहीं भी होंगे, नहीं भी होंगे तो भी हो जाएँगे। I am के आगे जो हम लगाते हैं ना, बहुत सोच करके लगाना होता है। आपका बच्चा आपके सामने खड़ा हो और फादर मदर को देख कर कहे आप बहुत महान हैं, आप बहुत इंटेलिजेंट हैं, आप बहुत क्रिएटिव हैं, आप ऐसे हैं, आप ऐसे हैं, और अपने लिए कहने मैं तो कुछ नहीं कर सकता, मेरे में तो कोई कला नहीं है, मेरे में तो कोई विशेषता नहीं है, तो आप उसको क्या कहेंगे? You can do it. हम ही नहीं, आप भी बहुत इंटेलिजेंट हैं, आप भी बहुत महान हैं, आप भी बहुत यूनिक हैं। कहेंगे कि नहीं कहेंगे? वरना क्या ज़रूरी होता है किसी का बढ़ाना? क्या बढ़ाना होता है उसका? स्वमान। स्वमान, सेल्फ कॉन्फिडेंस। लेकिन सेल्फ कॉन्फिडेंस हम किसका बढ़ा रहे हैं? आज तक जब हम कॉन्फिडेंस की बातें करते हैं ना, तो हमें लगता है कॉन्फिडेंस कहाँ, कॉन्फिडेंस सेल्फ का, आत्मा को तो हमें पता ही नहीं होता। हमें लगता है कॉन्फिडेंस सारा क्या है, हम कॉन्फिडेंस किसको समझते हैं? हम जब पर्सनालिटी की बातें करते हैं, कॉन्फिडेंस की बातें करते हैं, तो हम किस चीज़ की बात करते हैं? किसको देखकर आप कहते हैं ये बहुत कॉन्फिडेंट है? हाँ जी, हाँ, दूसरों के में क्या देख करके, उसमें क्या देखते हैं आप? क्या दिखाई देता है हमको? क्या दिखाई देता है? आत्मा दिखाई देती है? नहीं ना, अभी तो पता ही नहीं होता हमें। तो क्या दिखाई देता है हमको? बॉडी देखते हैं, और क्या दिखाई देता है? हम किसी की पर्सनालिटी को देखकर कहते हैं इनकी पर्सनालिटी बहुत अच्छी है, लेकिन हम उसकी पर्सनालिटी में ज़्यादातर क्या देखते हैं? क्या दिखाई देता है हमें उसकी पर्सनालिटी में? उसका लुक क्या है, उसने कपड़े कैसे पहने हैं, उसके बात करने का तरीका कैसा है, ये हो जाती है आउटर पर्सनालिटी। तो आजकल भी अगर हमारा कोई इंटरव्यू होगा, कुछ होगा, तो हमारा सारा फोकस किसके ऊपर रहता है? एक बाहर, which is important, no doubt, बहुत ज़रूरी है, वो बहुत है। लेकिन एक है जो बाहर से आप देखो बढ़िया तैयार हुआ है, बड़ी गाड़ी से उतरता है, सब कुछ आउटर पर्सनालिटी बहुत अच्छी है, लेकिन फिर जब बोलना शुरू करता है और वो तरीका थोड़ा सा ठीक नहीं है, तो आप क्या कहेंगे? कैसी पर्सनालिटी, कैसी पर्सनालिटी? तो अभी तक हमें जो दिखाई दे रहा था, क्योंकि हमें क्या लगता है हम ये बॉडी हैं, पर फिर धीरे-धीरे हमें समझ में आता है, अब इसको बहुत ध्यान से समझना है कि ये शरीर भी हमने क्या किया है, अक्वायर किया है।
मैं आत्मा एक शक्ति हूँ और फिर हम इस जीवन में बहुत कुछ अक्वायर करना शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़ जो हम अक्वायर करते हैं, ये शक्ति, ये ड्राइवर को सबसे पहली चीज़ जो वो प्राप्त करती है, अक्वायर करती है, वो क्या है? शरीर। सबसे पहले तो वही है। जन्म होता है, नाम भी बाद में मिलता है, शरीर पहले मिलता है। किसी को मेल का शरीर मिलता है, किसी को फीमेल का शरीर मिलता है। तो सबसे पहले उसको क्या मिला? शरीर। शरीर मिलने के बाद क्या मिला? थोड़े दिन के बाद क्या मिल जाएगा? नाम मिल जाएगा। फिर क्या मिलेगा? क्या क्या मिलता जाता है जो वो है नहीं। मैं आत्मा को शरीर मिला, फिर मुझे नाम मिला। इसी से तुम अपने को इंट्रोड्यूस करते हैं ना, मैं मेल हूँ, मैं फीमेल हूँ, ये मेरा नाम है। और क्या मिलता है हमें? परिवार मिलता है, माता पिता, भाई बहन, जो हमारा क्लोज फैमिली है, परिवार मिलता है। फिर हम थोड़े से बड़े होते हैं, क्या मिलता है? हाँ जी, फ्रेंड्स मिलते हैं और एजुकेशन मिलती है। फिर एजुकेशन भी पूरी हो गई, फिर हाँ जी रिकग्निशन भी धीरे धीरे आएँगी। एजुकेशन के बाद जॉब होगी, डिग्री होगी, पोजीशन होगा, फिर रिकग्निशन, अवार्ड्स आदि। ये सब मैंने अपने जीवन की यात्रा में क्या किया? अक्वायर किया। ये मैं नहीं हूँ, ये सब मैंने क्या किया है? अक्वायर किया है। अब जो जो चीज़ें मैंने अक्वायर की हैं, मैंने प्राप्त की हैं, चाहे वो शरीर है, परिवार है, पोजीशन है, जो जो मैं प्राप्त करता गया, क्या वो टेम्प्ररी है कि परमानेंट है? पक्का? जो जो मैंने प्राप्त किया वो विनाशी है कि अविनाशी है? विनाशी है कि नहीं? वो कभी भी छूट सकता है, कभी भी कम ज़्यादा हो सकता है, हो सकता है कि नहीं हो सकता? पर होता क्या है, जो जो चीज़ हम प्राप्त करते हैं हमें ये याद नहीं रहता कि ये मैंने अक्वायर किया है, मुझे फिर लगता है कि ये मैं हूँ। आइडेंटिटी क्राइसिस क्यों होता है? मुझे याद नहीं है कि मैं कौन हूँ, और जो चीज़ें हम प्राप्त करते हैं हमें हर प्राप्त की हुई चीज़ पे लगता है ये मैं हूँ, ये शरीर मैं हूँ, ये पोजीशन मैं हूँ, ये डिग्री मैं हूँ। और जब मुझे लगता है कि ये मैं हूँ, ये मेरी आइडेंटिटी है, ये मेरी पहचान है, इससे मेरा मान और सम्मान है, तो मुझे उस चीज़ को उस चीज़ को क्या होगा? आप बताओ क्या होगा? अगर कोई चीज़ मुझे भूल जाए कि ये मेरी है और मैं समझने लगूं कि ये मैं हूँ, और मैं उससे क्या हो जाता हूँ? अटैच हो जाते हैं। जैसे ये चीज़ है, मैं इससे अटैच हो जाऊँ, मैं कहूँ ये मेरी है, मेरी है, मैं इससे अटैच हो जाऊँ, फिर अटैच होकर मैं इसको क्या करूँगी? पोजेस करके रखने की कोशिश करूँगी कि नहीं करूँगी? और मुझे अगर आप में से किसी ने इसकी तरफ देखा भी, क्योंकि ये मेरा है, तो आपने अगर किसी ने इसकी तरफ देखा भी तो मुझे क्या आएगा आपके प्रति? गुस्सा आएगा। और क्योंकि ये चीज़ कैसी है, ये अविनाशी तो नहीं है, ये कैसी है? विनाशी है। आज नहीं तो कल ये, आज नहीं तो कल ये, आज नहीं तो कल ये छूटेगी। और जिस दिन ये छूटेगी उस दिन, उस दिन क्या होगा? दुख होगा। और जब तक नहीं छूटती तब तक यात्रा में इसको खोने का डर होगा। ये हमारी जीवन की यात्रा है। अब आपको पता चला हम इतने डर में क्यों रहते हैं। हम इसलिए डर में रहते हैं क्योंकि जो कुछ हमने प्राप्त किया है, अब आप एक दो चीज़ें भी ले लें, जैसे हमने ये शरीर प्राप्त किया है, ये शरीर विनाशी है कि अविनाशी है? पर हम में से कई लोग, सबकी नहीं, हम अलग-अलग चीज़ों से आइडेंटिफाई करते हैं। हम में से कई लोग हो सकते हैं जो बहुत ज़्यादा अपनी बॉडी से आइडेंटिफाई करते हैं। हमारे अंदर में हम भूल जाते हैं कि ये मैंने अक्वायर किया है, ये विनाशी है, ये बच्चा है, फिर बड़ा होगा, फिर जवान होगा, फिर बूढ़ा होगा। ये एक ट्रांजिशन से गुजरना ही है, ये एक सच है, ये एक ट्रांजिशन से गुजरेगा, फिर वो बर्थ भी होगा, उसके बाद डेथ भी होगी। लेकिन हम में से कई ऐसे होंगे जो समझेंगे ये मैं हूँ, ये शरीर ही मैं हूँ, और मैं, हमारा एक संस्कार है कि मैं कैसा होना चाहिए, मैं कैसा होना चाहिए, परफेक्ट। अब वो मैं कौन सा परफेक्ट होना चाहिए था? मैं आत्मा परफेक्ट होनी चाहिए थी। मैं आत्मा जो हूँ वो perfect, peaceful, happy, loving, compassionate, perfect होनी चाहिए थी। पर मुझे भूल गया कि मैं कौन हूँ। अब मुझे लगा कि मैं कौन हूँ, बॉडी। तो अब क्या परफेक्ट होना चाहिए? अब क्या परफेक्ट होना चाहिए? बॉडी। और जब वो परफेक्ट नहीं होती तो हम उसको परफेक्ट बनाने के लिए क्या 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 नहीं करते हैं, करते हैं कि नहीं करते हैं? सारी के सारी जो आपकी ये इंडस्ट्री है, cosmetic industry, laser industry, botox industry, वो सिर्फ और सिर्फ एक बिलीफ सिस्टम पर चलती है। और वो एक बिलीफ सिस्टम क्या है?
वो एक बिलीफ सिस्टम क्या है कि मैं ये शरीर हूँ और ये शरीर ऐसा होना चाहिए। अब इसमें बहुत ज़्यादा रिस्की बात क्या है, अगर हम किसी भी ऐसी चीज़ से आइडेंटिफाई करते हैं जो टेम्प्ररी है और उस चीज़ से अपना स्वमान बनाते हैं, सेल्फ respect, मुझे लगता है कि लोग इसके आधार पर मुझे respect देते हैं, तो उस चीज़ को अगर कभी भी थोड़ा सा कुछ होगा ऊपर नीचे, तो किसको ऊपर नीचे होगा? किसको ऊपर नीचे होगा? बॉडी को अगर कुछ ऊपर नीचे हुआ, थोड़ा सा भी कुछ ऊपर नीचे हुआ और मुझे लगा कि ये मैं हूँ, तो फिर ऊपर नीचे कौन होगा? आजकल कई लोग कहते हैं ना, ये बहुत मोटा है, इसका सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत कम है, ये बाहर जाने में भी थोड़ा सा एम्बैरेस फील करता है। अब मोटा कौन है? मोटा कौन है? शरीर। एक है मेरा शरीर मोटा है और शरीर को एक्सरसाइज करके राइट डाइट दे करके उसका ध्यान रखना ज़रूरी है, क्योंकि आत्मा भी शरीर के बिना कुछ कर नहीं सकती। एक ये है, एक है मेरा शरीर मोटा है और दूसरा है मैं मोटा हूँ, मैं मोटा हूँ, मैं मोटा हूँ। दोनों में कोई फ़र्क है? दो सोच, एक है मेरा शरीर मोटा है, मुझे इसको हेल्दी करना है, और एक है मैं मोटा हूँ। सेम की अलग, क्या फ़र्क है? फीलिंग में क्या फ़र्क है? मोटे लोग आपने कॉन्फिडेंट देखे हैं कि नहीं देखे हैं? जो कई लोग मोटे होंगे, बहुत ब्यूटी का तो वैसे कोई स्टैंडर्ड ही नहीं होता, अभी हम कह ही नहीं सकते उसका क्या स्टैंडर्ड है, पर जो भी हमारा स्टैंडर्ड है हम कहेंगे फिजिकली इतने ब्यूटीफुल नहीं है, इतने समझो फिट नहीं है, लेकिन वो भी कॉन्फिडेंट, हैप्पी, लविंग, पीसफुल हो सकते हैं कि नहीं हो सकते, होते हैं कि नहीं, मिलते हैं ऐसे लोग कि नहीं? तो फिर उन्हों को ये फ़र्क है, मैं अलग हूँ, मेरा शरीर अलग है। शरीर को कभी कुछ हो सकता है कि नहीं हो सकता? आप में से आपके शरीर को कभी किसी को कुछ होता है कि नहीं? आज हम अचानक बॉडी चेकअप के लिए जाते हैं, उसमें कभी-कभी निकल करके आ जाता है ये बीमारी है, ये बीमारी है। जैसे हमें पता चलता है कि ये बीमारी है, हमारी स्थिति क्या हो जाती है? हमारी स्थिति क्या हो जाती है? डाउन। क्यों डाउन हो जाती है? क्योंकि मन में क्या संकल्प चलने लगते हैं, कौन बीमार है? शरीर बीमार है। हम ऐसे बोलते हैं कभी मेरा शरीर बीमार है? हम क्या बोलते हैं? मैं बीमार हूँ, मुझे इतनी बड़ी बीमारी निकल कर आई, अब क्या होगा, मेरे परिवार का क्या होगा। तो अब ये जब हम सोचना शुरू करते हैं तो अभी तक तो सिर्फ शरीर बीमार था, अभी तक तो सिर्फ शरीर बीमार था, लेकिन जैसे मैंने ये सोचना शुरू कर दिया मैं बीमार हूँ, मैं बीमार हूँ, क्या होगा, कैसे होगा, इतनी बड़ी बीमारी मुझे कैसे आई, इलाज कौन करेगा, ध्यान कौन रखेगा, अब कौन बीमार हो गया?
अब मैं बीमार हो गया। अभी तक मेरा शरीर बीमार था। आपने देखा है कई बार सेम बीमारी होते हुए भी किसी की रिकवरी बहुत फास्ट होती है और किसी की रिकवरी बहुत स्लो होती है। होता है ऐसा कि नहीं होता? किसकी रिकवरी फास्ट होती है? जिसका मनोबल स्ट्रांग होता है। मनोबल स्ट्रांग होने का मतलब क्या होता है? मनोबल स्ट्रांग, मनोबल, मन, मन की शक्ति। मनोबल का मतलब ये होता है कि उसने उस बीमारी का चिंतन सारा दिन, व्यर्थ चिंतन न करके, बीमारी है, हमने उसको एक्सेप्ट किया, बीमारी है, और हमने कहा अच्छा अब क्या करना है। शरीर बीमार है, लेकिन हमने किसको बीमार नहीं होने दिया? मन को बीमार नहीं होने दिया। माना जब हम सोल कॉन्शियस होते हैं, सोल कॉन्शियस, कितनी भी हलचल की बात है हम अचल रह सकते हैं। हलचल माना कितनी भी बाहर हलचल है, हलचल की बात है, लेकिन मैं कैसा हूँ? बिल्कुल अचल अडोल।